नमस्कार बहुत स्वागत है आपका सावन के महने में सिबलिंग पर समी पत्र चढ़ाना होता है बहुत सूब लेकिन कैसे चढ़ाएंगे कैसे सिब जी को मनाएंगे कब तोड़ें और चढ़ाने से क्या होता है आये जानते हैं विश्तार से तो सावन का महिना भगवान सिब क सबसे प्रिमहना है और सच्चे मन पुरी सर्था के साथ अगर उनकी पूजा करें तो वो जल्दी प्रसंद हो जाते हैं भक्तों की सभी मनुकामनाय पूर्ण करते हैं तो सिपजी की पूजा में समी का पत्ता का कैसे करेंगे प्रयोग देखिए माना जाता है कि सावन के महने म अगर आप समी पत्तर सिपजी को अरपीत करें तो पूजा पाठ के कई गुना अधिक फल आपको मिलते हैं अगर सावन के महने में किसी भी दिन आप कर सकते हैं अरपीत लेकिन सोंबार के दिन करें तो भगवान सिप हाथो हाथ आसिरबाद देते हैं पूजा कैसे करेंगे भगवान सिप के मंदिर में जाकर पूरविया उत्तर दिसा की और मुख करके बैठें फिर तामबे या कासे के लोटे में जल लेकर इसमें गंगा जल डालें चंदन चावल डालकर सिबलिंग पर अरपीत करें फिर नमह सिबाय का अनवरत जब करें और इसके बाद समी के पत पैसान करें और यह समी का पौधा तूलसी के पौधे के तरही ही पूज़नी है अब समी का पौधा अगर हम सास्तर की मानें तो इसका बिसेश महणवabytes है क्योंकि इसको घर में लगान अच्छा माना जाता है और समी का पौधा भगवान सिब का सबसे पूज़ करतें दर प्रसन्न हो जाते हैं समी के पौधे को घर में लगाने के फाइदे तो है और साथ ही नकात्मक उड़जाओं से ये पौधा बचाता भी है घर में सुख सांती बनी रहती है तो समी के पौधे के लगाने के फाइदे क्या है लगाते समय किन बातों का ध्यान रखे चलिए जानत समी के पौधे को घर में लगाने से बरकत आती है और घर में कभी पैसों की कमी नहीं होती और समी के पौधे को घर में लगाने से सभी दुख दूर हो जाते हैं सुख बढ़ता है यह भी कहा जाता है कि समी का पौधा अगर घर में लगाएं तो वास्तू दोस भी दूर हो जात मानताओं की अती है लेकिन अगर हम हिंदू मानताओं की माने तो समी के पौधे को घर में लगाने से बीबाओ में आ रही बाधाए भी का सिब अगर आपके घर में किसी के ऊपर 60ів सौन सदीजियाय की कि ढखाया चल रही है तो सनीज़ का पौधा जो का पौधा लगा दें तो राहत मिलती है परिसानी कम होती है सनी की साड़े साती ढहिया की मुस्कले कम होती है लेकिन ये पौधा कब लगाएंगे देखिए सनी बार का दिन सबसे सुभ होता है समी का पौधा लगाने के लिए वैसे आप दसहरे के दिन भी समी का पौधा लगा के दर्वाजे पर लगा सकते हैं तो घर के मुखे दर्वाजे पर संनी का पौधा लगाना सबसे सुम आना जाता है बस आपको ये ध्यान रखना है कि घर से बाहर जाते समें ये पौधा आपके दाहिने तरफ होना चाहिए जड़ रखिए दाहिने तरफ छट पर समी का पौधा अगर आप रखना चाहते हैं तो दक्षिन दिसामे रखें और अगर समभब ना हो तो पूरब दिसामे रखें समी के पौधे की भी तूलसी की पौधे के तरही रोज पूजा करें और धूब दी दिखाएं तो आपके लिए उत्तम रहेगा लेकिन समी के पौधे के कुछ चमतकारिक लाब भी है चलिए जानते हैं देखिए सबसे पहली बात तो जो तिस में नो ग्रह है और सनी ग्रह को नियाए धीस माना गया है और कुंडली में जब सनी किस्तिती बिगड जाए तो हमारे जीवन पर इसका सीधा असर पड़ता है अच्छा हो जाए तो हमारा जीवन बेतर और बिगड जाए तो मुस्किलें जादा और अगर ये ग्रह किसी ब्यक्ति को असुप प्रभाव दे सनी ग्रह तो भागे भी साथ नहीं रहता और घर में परिसानिया भी बनी रहती है इसलिए समी के पौधे के उपाय करने से लाब मिलता है तो सनी देव जो सनी का जहां भी आपके घर के आसपास सिला है अगर आप समी का पत्ता सनी देव क्यों अरपित करें तो दोस्त कम होता है तो सनीवार के दिन ये प्रियोग कर सकते हैं कारियों की बाधायें भी समापत होती हैं अगर नहीं है सनीदेव का मंदिर तो फिर कोई बात नहीं छोड़ दीजिए दूसरी बात अगर घर में आपने समी का पौधा लगाया है तो उत्तर पूरत विसा के कोने बेगरे में लगा लें लेकिन ये पहुत हाँ जब भी लगाएं सनीवार या दसहरे के दिन बिना सुमुर्द का मतल आईएगा तीसरी बात गनेज जी को अगर नियमित रूप से समी का पत्ता अर्पित करते हैं तो घर परिवार में बरकत बढ़ता है नौकरी रोजगार की परिसानी दूर होती है और गनेज जी को अगर आप समी का पत्ता सिर्फ बुद्वार को भी चड़ाएं हर बुद्वार जैसे आप दुरुआ खास अर्पित करते हैं बिल्कुल वैसे ही समी का थोड़ा सा पत्ता तोड़कर और गनेज जी को अर्पित करें बहुत प्रियेशन गनेज जी को और जब मानेता तो ये भी है कि समी में सिर्फ जी का बास होता है और इसी बज़े से ये पत्ता गनेज जी को आप चड़ाते हैं और समी पत्र चढ़ाने से बुद्धी तेज होता है घर की औसांती दूर होती है चौथी बाद देखिए समी का पत्ता सिबलिंग पर भी चाह सकते हैं जल में डाल कर एक लोटा जल ले ले थोड़ा सा पत्ते डाल दें या पुस्प है तो पुस्प डाल दें और ले जाकर सिबलिंग पर नमसिवाय बोलते वे अरपित कर दें आपके कुंडली के सारे ग्रहदो समाप्त हो जाएंगे ये परियोग आप रोज भी कर सकते हैं नहीं तो हर सोमबार को ये परियोग कर ले तो मुस्प के लें दूर होंगी जीवन की जो परिशानिया है वो समाप्त होगी अब जानते हैं समी के टोटके अगर जीवन में धन का अभाव बहुत है घोर से घोर दरिता चाई भी है खुम मेहनत करने के बाद भी धन आ ही नहीं रहा बच ही नहीं रहा तब आप किसी भी सनीवार के दिन एक समी का पौधा खरीद कर घर लाएं अब इस पौधे को जैसा हमने कहा छट पे किधर रखना है या फिर आंगन में आप घर से बाहर रखिएगा अब रोज सुबह सनान बेगे रख करके गमले में आप क्या करेंगे जो पौधा है लगा लिजे पहले अपने घर में जहां पिया आप लगाना चाहते हैं अब पहला दिन आप एक छोटा सा काम करें समी के पौधे की जड में पूझा की एक सुपारी और एक सिका जड की मिट्टी में कोड कर अपने मन की समस्या यहिनी की धन की प्राप्ति की प्रातना करके गार दें और इसके बाद एक लोटा जल या गंगा जल है तो अरपित करें और पौधे में नियमित रूप से जल अरपित करें और साम के वक्त एक दिया जलाईएगा आप देखिएगा धन की मुस्किलें दूर हो जाएगी दूसरा कभी कभी क्या होता है न कि आप चाहते हैं कि घर में बिमारियां आए ही न अगर कोई बिमार है तो जल्दी ठीक हो जाए तब एक छोटा सा काम करें आप सनी बार के दिन समी के पौधे के गमले में जहां भी आपका समी का पौधा है आप वहां पर एक छोटा सा पत्थल का सिबलिंग अस्थापित कर सकते हैं और सिबलिंग पर नियमित रूप से थोड़ा सा दूरं दूर्ट डूर्ट डूर्ट डाला करें इस बिधी से अगर आप पूजा करेंगे और महा मिर्तुञे का मंत्र का जब करेंगे तो परिवान में रोग सोक दुख आएंगे ही नहीं अगर हैं तो वो चले जाएंगे और महा मिर्तुञे मंत्र तो आपको पता है चन कुंडली में सनी दूसी थै किसी भी सनी बार के दिन से प्रारंब करके 45 दिन तक लगातार एक प्रियुक्रे आप नहीं कर पाएंगे जिस दिन उस दिन आपके बदले में कोई घर का अन्य बेक्तिक कर सकता है एक तो समी के पौधे के पास एक दिया जलाना है दूसरा अपने सिग्र बिभा के लिए काम ना करना है सनी दोस भी समाप्त होगा विवा की अर्चने भी समाप्त होगी वैसे तो बहुत सारे जैसे कि हमारे जोतिस में ये भी कहा गया है कि जिनका विवा नहीं हो पारा वो सिम्दूर से पूजन करे समी बिक्षका अगर कुंडली में कैसा भी दोस्त सरे साती धैया जो भी हो तो ऐसे में आप एक समी का पौधा अपने घर में जरूर लगा है और एक लाल कलावा लाल मौली धागा समी के पौधे में बांदे रात भर बांदे रहने दे सनी बार के दिन याद रखिए अगले दिन सुबह मौल दूर हो जाएगी अगर आपके उपर सनी देव की साड़े साती धैया चल रही है तो आपको नियमित रूप से समी के पौधे की देख बाल करना चाहिए जल डालना चाहिए लेकिन जल अभी जैसे बहुत ज्यादा ज्यादा नहीं डालना को सिंपल तरीके से डालना है अब उनके सामने रोज सामने दिया जलाएं और सनी देव के पौधे में जो थोड़ा सा अगर काला तिल और काली उड़द अरपित कर दे उनकी जड़ में तो साड़े साती और जो धहिया है उसका दुस्प्रपाव कम हो जाता है चोड़ चपेट दुर घटनाओं से रक्षा होत अपनों से सेर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरू लिखें दन्यवाद